इस वीडियो में हम कोशिका सेल के बारे में पढ़ेंगे। अध्ययन की सरलता की दृष्टि से सभी जीवों को उनकी शारीरिक संरचना, विशेषता और कार्यों के आधार पर विभिन्न वर्गों में विभाजित किया गया है। जीवों के वर्गीकरण की यह वैज्ञानिक पद्धति वर्गिकी, टैक्सोनॉमी या फिर वर्गीकरण विज्ञान सिस्टमेटिक्स कहलाती है। जीवों के वर्गीकरण की संपूर्ण प्रक्रिया आकृति विज्ञान, मॉर्फोलॉजी, शारीरिकी, फिजियोलॉजी, पारिस्थितिकी, इकोलॉजी और अनुवांशिकी जेनेटिक्स पर आधारित है। जीव जगत को विभिन्न वर्गों में विभाजित करने में Ernst Haeckel, R H Whittaker और कार्ल वोस नामक वैज्ञानिकों का योगदान है। देश क्या होगा? किंगडम। किंगडम के बाद क्या आता है? फाइलम। फाइलम के बाद आता है क्लास। क्लास के बाद आता है ऑर्डर। ऑर्डर के बाद आता है फैमिली। फैमिली के बाद आता है जीनस। जीनस के बाद आता है स्पीसीज। तो इस ऑर्डर को याद रखिएगा कि सबसे बड़ा क्या होता है? किंगडम। किंगडम से छोटा फाइलम, फिर फाइलम से छोटा क्लास, क्लास से छोटा ऑर्डर, ऑर्डर से छोटा फैमिली और फैमिली से छोटा जीन्स और जीन्स से छोटा स्पीसीज। ठीक है। नेक्स्ट, जीवों का वैज्ञानिक नामकरण, जीवों के नामकरण की द्विनाम पद्धति। ठीक है, अब देखते हैं कुछ साधारण नाम और उनके वैज्ञानिक नाम यहाँ पर दी हुई हैं। मानव, मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमो सेपियंस है। तेंदुओं का क्या है? पैंथेरा पार्डस है। बाघ का क्या है? पैंथेरा टिग्रिस है। शेर का क्या है? पैंथेरा लियो है। मटर का क्या है? पाइसम सटाइवम है। बिल्ली का क्या है? फेलिस कैटस। मेंढक का क्या है? राना टिग्रिना। धान का क्या है? ओराइजा स्टाइवा। सरसों का क्या है? ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस। चने का क्या है? सिसर एरिएटिनम। गेहूं का क्या है? टिट्रिकम एस्टिवम। गाय का क्या है? बॉस इंडिकस। आम का क्या है? मैनिफोरा इंडिका।
विज्ञानी कैरलस लिनियस ने प्रस्तुत की थी। प्रत्येक जीव के नाम के दो भाग होते हैं। नाम के पहले भाग में क्या होता है? जीन्स का नाम होता है और दूसरे भाग में क्या होता है? स्पीसीज का नाम होता है। अब देखिए विटकर जो थे इन्होंने पांच जगत वर्गीकरण में जीवों को निम्नलिखित रूप से विभाजित किया था। पहला कौन है? मोनेरा जगत। इसके अंतर्गत एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक जीव शामिल किए जाते हैं। मोनेरा जगत को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, आर्की बैक्टीरिया अथवा आर्किया जिसको बोलते हैं, या फिर you bacteria bacteria. Next है you bacteria. You bacteria को वास्तविक जीवाणु कहा जाता है। अधिकतर जीवाणु मोनेरा जगत के अंतर्गत वर्गीकृत किए गए हैं, जबकि साइनोबैक्टीरिया नीलहरित शैवाल को पादप जगत के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं। फिर है जीवाणु। जीवाणु जो होता है एक कोशिकीय सरल जीव है जिनकी कोशिका केंद्रक विहीन होती है। दलदली फसलों की जड़ों में राइजोबियम जीवाणु पाए जाते हैं। माइकोप्लाज्मा जीवाणु परजीवी अथवा मृतपोषी दोनों प्रकार के हो सकते हैं। ये अब तक की खोजी गई सबसे छोटी जीवाणु कोशिकाएं हैं जो ऑक्सीजन के बिना भी जीवित रह सकती हैं। नेक्स्ट है नीलहरित शैवाल, ब्लू ग्रीन एल्गी। ये जीवाणुओं का एक संघ है जो प्रकाश संश्लेषण से स्वयं ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। एग्जाम्पल के लिए स्पाइरुलिना, एनाबिना, नॉस्टॉक आदि। नेक्स्ट है प्रोटिस्टा किंगडम को देखते हैं। अब मोनेरा का हमने देख लिया, प्रोटिस्टा इसके अंतर्गत प्रारंभिक यूकैरियोटिक जीव जो होते हैं वो सम्मिलित किए जाते हैं, जिनकी कोशिकाओं में केंद्रक तथा झिल्ली युक्त कोशिकांग पाए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए अमीबिया, पैरामीशियम। अब देखते हैं हम लोग फंगी। ये यूकैरियोटिक जीव होते हैं जिनमें संवहनी ऊतक, वैस्कुलर ऊतक तथा हरित लवक नहीं पाए जाते हैं। कवकों की जो कोशिकाएं होती है वो काइटिन और सेलुलोज की बनी हुई होती है। पोषण की दृष्टि से कवक को हम देखें तो देखिए तीन भागों में बांटा गया, सहजीवी कवक, परजीवी कवक और मृतोपजीवी कवक।
अब देखते हैं प्लांट किंगडम। इसके अंतर्गत पृथ्वी के जैवमंडल में उपस्थित सभी प्रकार के पादप सम्मिलित किए जाते हैं। ये बहुकोशिकीय एवं यूकैरियोटिक होते हैं। पादपों में पर्णहरित नामक हरा वर्ण पाया जाता है। पादप जगत को तीन भागों में विभाजित किया गया है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और ट्रैकियोफाइटा। तो देखिए थैलोफाइटा क्या होता है। इस वर्ग के पादपों का शरीर भिन्न भिन्न शारीरिक संरचनाओं जैसे जड़, तना और पत्तियों में विभाजित नहीं होता है, बल्कि एक थैलस के रूप में होता है। जैसे एग्जाम्पल शैवाल पादप जगत के सबसे सरल स्वपोषी एवं जलीय जीव है। बर्फ पर उगने वाले शैवालों को क्रिप्टोफाइट्स एवं चट्टानों पर उगने वाले शैवालों को लिथोफाइट्स कहा जाता है। अब हम देखते हैं ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा जो है गैर संवहनी एवं बीज रहित पादपों का एक समूह होता है। ब्रायोफाइटा को देखिए, वनस्पति जगत का उभयचर कहा जाता है, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है। स्फैग्नम नामक जो ब्रायोफाइटा है, इस वनस्पति का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। ट्रैकियोफाइटा भोजन, जल एवं अन्य पोषक पदार्थों के लिए आवश्यक संवहन तंत्र से युक्त जो पादप होता है ट्रैकियोफाइटा उपजगत के अंतर्गत रखे जाते हैं। अर्थात इन वर्ग की वनस्पतियों में जाइलम एवं फ्लोएम के रूप में संवहन ऊतक पाए जाते हैं। जंतु जगत कुछ एककोशिकीय एवं अधिकांशतः बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जीवों का विविधतापूर्ण समूह है जो कुछ निश्चित गुण साझा करते हैं। जंतु जगत में देखिए sub kingdom protozoa, sub kingdom metazoa. तो प्रोटोजोआ के बारे में देखते हैं। इसके अंतर्गत एक कोशिकीय जीव आते हैं। ये लगभग सभी प्रकार के प्रकार के हैबिटेट्स में स्वतंत्र जीवी फ्री लिविंग रहते हैं। सहजीवी, सिम्बायोटिक, पैरासाइट, कैमेंसेल के रूप में पाए जाते हैं। प्लाज्मोडियम, टैक्सोप्लाज्मा, एपिका एपिकॉम्प्लेक्सा आदि में युग्मनज के निर्माण एवं संकुचन में से युग्मक का निर्माण लैंगिक प्रजनन के द्वारा होता है। मेटाजोआ, सब किंगडम मेटाजोआ। मेटाजोआ उपजगत के अंतर्गत बहुकोशिकीय जंतु आते हैं। इस वर्ग के जंतुओं में सामान्यतः डाइजेस्टिव कैविटी तथा तंत्रिका तंत्र की उपस्थिति होती है। उपजगत मेटाजोआ को निम्नलिखित संघों में वर्गीकृत किया जाता है।
फिर आता है पोरीफेरा। पोरीफेरा का शाब्दिक अर्थ है छिद्रयुक्त जीव। पोरीफेरा सामान्यतः समुद्री जीव होते हैं जो चलने में सक्षम नहीं होते हैं, बल्कि किसी दृढ़ आधार से संलग्न रहते हैं। उदाहरण स्पॉन्जिला, साइकॉन, यूप्लेक्टेला, हैलोनेमा आदि। अब देखते हैं सीलेंट्रेटा। सीलेंट्रेटा समूह के जीव ऊतक युक्त बहुकोशिकीय जीव हैं, जिनके शरीर में सिलेंट्रॉन नामक देह गुहा पाई जाती है। इस वर्ग के जीव अकशेरुकी जलीय जीव हैं, जो अधिकांशतः सागरों की तलछटी में चट्टानों से संबद्ध रहते हैं। पोरीफेरा जीवों के समान इन जीवों में भी परिसंचरण तंत्र तथा संवेदी अंगों का अभाव होता है, जैसे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के लिए हाइड्रा, मूंगा। प्लेटीहेलमिन्थीस, इन जीवों को सामान्यतः चपटे कृमि अथवा फीता कृमि कहा जाता है। इन जंतुओं का शरीर त्रिस्तरीय ऊतक संरचनाओं से निर्मित होता है, जिन्हें एक्टोडर्म कहा जाता है। प्लेटीहेलमिन्थीस संघ के प्रमुख जीव प्लेनेरिया, फैसियोला, टीनिया सेलियम हैं। नीमेटोडा, प्लेटीहेलमिन्थीस संघ में सम्मिलित फीता कृमि एवं चपटे कृमि के समान इनका शरीर भी त्रिस्तरीय ऊतक संरचना से निर्मित होता है। इनके शरीर में एक पूर्ण पाचन तंत्र होता है। अब देखते हैं एनालिडा। इसके अंतर अंतर्गत सत्रह हजार से अधिक जीव प्रजातियां सम्मिलित होती हैं। एनालिडा जीव समुद्री जल, ताजे जल तथा नमी युक्त भूमि में निवास करते हैं। इनकी लंबाई कुछ मिलीमीटर से तीन मीटर तक हो सकती है। ऑस्ट्रेलियन केंचुए की लंबाई लगभग तीन मीटर होती है। एनालिड्स के शरीर में तंत्रिका तंत्र, बंद उत्सर्जन तंत्र पाए जाते हैं। एनालिडा संघ के प्रमुख जीव हैं केंचुआ, चोंच, लग लॉगवर्म्स, पॉलीकाइट्स। अब देखते हैं आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा फाइलम, इसका शाब्दिक अर्थ है संयुक्त उपांग। यह जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है, जिसमें दस लाख से अधिक जीव प्रजातियां सम्मिलित हैं। आर्थ्रोपोड्स सभी प्रकार के पर्यावरण में पाए जाते हैं। इनके शरीर का बाह्य कंकाल काइटिन नामक पदार्थ का बना हुआ होता है। प्रमुख जीव इसके अंतर्गत आते हैं कीट, मकड़ी, तितली, केकड़ा, बिच्छू, ये सभी, ठीक है। मोलस्का, आर्थ्रोपोडा संघ के पश्चात मोलस्का जंतुओं का सबसे बड़ा संघ है, ठीक है। सबसे बड़ा फाइलम कौन सा है? आर्थ्रोपोडा है, और आर्थ्रोपोडा के बाद कौन सा है? मोलस्का है। इनका तंत्रिका तंत्र युग्मित गैंग्लिया संयोजकों तथा तंत्रिका कोशिकाओं से निर्मित होता है। इनमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है।
मोलस्का संघ के प्रमुख जीव हैं सीप, घोंघा, स्क्विड, कौड़ी, ऑक्टोपस, कटलफिश। ये सभी क्या है? मोलस्का संघ के जीव हैं। फिर आता है इकाइनोडर्मेटा। इसके सभी जीव समुद्री वातावरण में निवास करते हैं। इनके शरीर में कैल्शियम युक्त अंतःकंकाल पाया जाता है। इकाइनोडर्म्स का शरीर विखंडित तथा सिर विहीन होता है। प्रमुख जीव तारामीन, समुद्री लिली, समुद्री ऑर्जी, समुद्री ककम्बर। कॉर्डेटा ये सबसे विशिष्ट वर्ग है क्योंकि इसी के अंतर्गत मानव प्रजाति को सम्मिलित किया गया है। कॉर्डेटा संघ के सभी जीवों में पृष्ठ रज्जु, नोटोकॉर्ड, पृष्ठ तंत्रिका रज्जु और फिर पोस्ट एनल टेल एवं क्लोम छिद्र यहाँ पर पाए जाते हैं। मत्स्य वर्ग को देखें तो इस वर्ग में अनियततापी जंतु यानी कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल को सम्मिलित किया जाता है, जिनमें समुद्री जल एवं स्वच्छ जल में निवास करने वाली मछलियाँ प्रमुख हैं, जैसे रोहू, समुद्री घोड़ा आदि ये सभी आते हैं। अब हम एम्फीबियन में देखेंगे तो इसके अंतर्गत उन सभी जीवों को सम्मिलित किया गया है जो जल एवं स्थल दोनों में ही निवास करते हैं। इन जीवों में अन्य कशेरुकी प्राणियों के समान विकसित तंत्रिका तंत्र पाया जाता है। उभयचर वर्ग के प्रमुख जीव मेंढक आदि ये सब हैं। सरीसृप रेप्टाइल्स वर्ग की बात करें तो ये जीव रेंग कर चलने वाले तथा कोल्ड ब्लडेड होते हैं। अधिकतर सरीसृप अपेक्षाकृत गर्म वातावरणीय स्थल पर निवास करते हैं और इनका जो शरीर होता है, इनके जो हृदय होता है वो तीन प्रकोष्ठ यानी कि थ्री चैम्बर वाला होता है, जिसमें दो तो आलिंद होता है और एक निलय होता है, इसमें विभाजित रहता है। परंतु मगरमच्छ का जो हृदय होता है वो चार प्रकोष्ठ में विभाजित होता है, जिनमें सांपों को छोड़कर सभी में केंद्रिका युक्त लाल रक्त कणिकाएं भी पाई जाती हैं। सरीसृप वर्ग में अगर देखें कौन कौन सा जीव आता है, छिपकली। छिपकली भी रेप्टाइल्स में आता है, सांप तो आता ही है, कछुआ भी रेप्टाइल्स के अंतर्गत आता है, कोमोडो ड्रैगन भी रेप्टाइल के अंतर्गत आता है, मगरमच्छ, अजगर, तो ये सभी किसमें आते हैं, रेप्टाइल्स में आते हैं। अब देखते हैं एव्स पक्षी वर्ग। ये दो पैरों वाले पंख युक्त तथा नियतापी, ये वार्म ब्लडेड होते हैं। अभी देखिए हमने क्या पढ़ा था, जो सरीसृप है रेप्टाइल वर्ग वो क्या होते हैं, कोल्ड ब्लडेड होते हैं। लेकिन जो पक्षी वर्ग है ना, ये वार्म ब्लडेड होती है। वार्म ब्लडेड मतलब ये शरीर का एक निश्चित ताप बनाए रखते हैं।
पक्षी वर्ग के प्रमुख यहाँ पे आपको पता ही होगा, कबूतर, मोर, शुतुरमुर्ग, चील, गिद्ध, ये सभी पक्षी वर्ग में आते हैं। अब देखिए जो शुतुरमुर्ग होता है सबसे बड़ा पक्षी होता है, इसका अंडा भी सबसे बड़ा होता है और शुतुरमुर्ग, एमू, कीवी, पेंगुइन आदि सभी पक्षी जो होते हैं उड़ने में सक्षम नहीं होते हैं। ये जो होते हैं देखिए उड़ नहीं सकते, लेकिन ये पक्षी वर्ग में आते हैं। हमिंग बर्ड की बात करें तो सबसे छोटा पक्षी है जिसकी लंबाई 2.75 इंच के लगभग होती है और इसका वजन जो होता है दो ग्राम के लगभग होता है। अब आते हैं मैमल्स। मैमेलिया ग्रुप में कौन-कौन आते हैं? इसके जंतु लगभग सभी प्रकार के वातावरण जैसे उष्ण हो गए, शुष्क हो गए, शीतल हो गए, आर्द्र हो गए, मैदान हो गए, इन सभी में समुद्र, मरुस्थल आदि सभी में पाए जाते हैं। ये जंतु जो होते हैं वार्म ब्लडेड होते हैं। पक्षी और स्तनधारी ये दोनों वार्म ब्लडेड होते हैं। दुग्ध उत्पादक ग्रंथियों, उसमें मैमरी ग्लैंड होती है, इसीलिए इसको मैमेलिया ग्रुप कहा जाता है। इसमें कौन कौन से आते हैं? ह्यूमंस आते हैं, डॉग्स आते हैं, वेल आती हैं और मंकी आते हैं। अब आगे हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। जीवों के निम्नलिखित प्रकारों में से छत्रक किससे संबंध है? तो ये जो होता है छत्रक जो है वो कवक होता है। नेक्स्ट है ईस्ट। ईस्ट क्या है? तो देखिए जो ईस्ट होता है ना, ईस्ट भी एक तरीके का क्या है, कवक होता है। ठीक है, क्या होता है? कवक होता है। नेक्स्ट है लाइकेन, जो एक नग्न चट्टान पर भी पारिस्थितिक अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, वास्तव में उसके सहजीवी साहचर्य कौन से हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? शैवाल और कवक। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण संकेतक पौधे होते हैं? प्रदूषण संकेतक वाले पौधे कौन से हैं? तो वो है देखिए लाइकेन, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है जीवों के वर्गीकरण का उद्देश्य नहीं है।
तो देखिए, जीवों के वर्गीकरण का उद्देश्य भाषा के आधार पर नहीं होता है। क्या क्या के आधार पर होता है? कुछ निश्चित लक्षणों के आधार पर जीवों की पहचान करना, समरूपता तथा संबंधों के आधार पर प्रजातियों को उचित वर्गों के क्रम में रखना, जीवों के विकासीय परिवर्तन को दर्शाना। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? Option D. टैक्सोनॉमी जो होता है इसके जनक किसे कहा जाता है? तो देखिए, टैक्सोनॉमी का जनक किसे कहा जाता है? कैरोलस लीनियस को। नेक्स्ट है, जीवों के वैज्ञानिक नामकरण की पद्धति। आंसर हो जाएगा द्विनाम पद्धति। नेक्स्ट है, कवकों का प्रयोग किसमें किया जाता है? खाद्य पदार्थों के निर्माण रूप में किया जाता है, अल्कोहल निर्माण में किया जाता है, ब्रेड बनाने में किया जाता है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन कीटभक्षी पादप नहीं है? आंसर कौन सा हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हॉर्नबर्ट। ये कीटभक्षी नहीं होता है। बाकी सब देखिए, ब्लैडर वोट, घटपर्णी, बटर वोट, ये सभी क्या करते हैं? कीटों को पकड़ लेते हैं। नेक्स्ट है, जीवों के वर्गीकरण की आधुनिक प्रणाली में सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो मैंने आपको बताया था कि सबसे छोटी इकाई जो होती है वो होती है स्पीसीज। स्पीसीज किसको कहा जाता है? जाति को कहा जाता है। नेक्स्ट है, पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली प्रस्तुत करने वाला वैज्ञानिक कौन है? आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन विटकर। पांच जगत का जो Classification किसके द्वारा दिया गया था? विटकर के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं एवं पादपों के वैज्ञानिक वर्गीकरण से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है ये? ये कहलाती है, देखिए वर्गीकरण है तो वर्गीकरण से वर्गिकी। नेक्स्ट है, कौन सा जीव मोनेरा जगत में शामिल नहीं है?
तो देखिए, जीवाणु, नीलहरित शैवाल, माइकोप्लाज्मा, ये सभी किसमें आते हैं? मोनेरा जगत में आते हैं। कौन सा नहीं आता? कवक। कवक इसमें नहीं आता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, विषाणु किस जगत में शामिल किए जाते हैं? तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? जो विषाणु होते हैं ये ना तो प्रोटिस्टा में आते हैं, ना मोनेरा में आते हैं, ना प्रोटोजोआ में आते हैं। तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, सही कूट का चयन करें। यहाँ पर देखिए सही जोड़ी यहाँ पर मैच करना है। तो देखिए एस्केरिस का क्या होता है? नीमेटोडा। किस फाइलम में? नीमेटोडा। मलेरिया परजीवी प्रोटोजोआ है। घरेलू मक्खी क्या है? मक्खी जितने भी कीट्स होते हैं सब आर्थ्रोपोडा में आते हैं। और गाय जो होती है बच्चे देती है, दूध देती है, ये क्या आ गई? स्तनधारी में। तो कौन सा हो गया? Option A. नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अंडे देता है, सीधे बच्चे नहीं देता है? देखिए कंगारू हो गया, वेल हो गया, सही, ये सब क्या देते हैं? बच्चे देते हैं। लेकिन एगडीना क्या करता है? एग देता है, बच्चे नहीं देता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? देखिए मगरमच्छ किस में आता है? रेप्टाइल्स में आता है, सही है। मेंढक किसमें आता है? उभयचर में आता है। लेकिन बाघ जो है वो रेप्टाइल्स में नहीं आता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कीट है? आंसर क्या हो जाएगा? Silver fish. नेक्स्ट है, जीवों के किस संघ में श्वसन गलफड़ों द्वारा होता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? मोलस्का। मोलस्का क्या होता है? इनमें जो श्वसन होता है गलफड़ों के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, कवकों के विषय में असत्य कथन कौन सा है?
तो देखिए, कवक जो है अपना भोजन स्वयं तो बना ही नहीं पाते हैं क्योंकि कवकों में कोई भी हरित लवक नहीं होता है, तो वही जो हो जाएगा असत्य हो जाएगा। बाकी देख लीजिए, कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है, सही है। कवक उन स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ जीवित अथवा मृत कार्बनिक पदार्थों की उपस्थिति होती है, सही है। ईस्ट एवं मशरूम ये दोनों किसके उदाहरण हैं? कवक के उदाहरण हैं। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? प्लैटिपस। ये एक स्तनधारी है लेकिन ये क्या देता है? अंडे देता है। नेक्स्ट है, किस समूह में सभी द्विलिंगी जंतु हैं? आंसर कौन सा हो जाएगा? जोंक, हाइड्रा, फीताकृमि। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा सबसे छोटा पक्षी है? तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, गुंजन पक्षी। निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? तो देखिए, चमगादड़। चमगादड़ जो है तो उड़ने वाला पक्षी है लेकिन ये पक्षी वर्ग में नहीं आता है। निम्न में से किस कीट का वैज्ञानिक नाम ब्लटारिया है? तो वह है तेलचट्टा। नेक्स्ट है, अमीबा अपना भोजन किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करते हैं? तो अमीबा जो होता है अपना भोजन किस प्रक्रिया के द्वारा प्राप्त करते हैं? तो वह हो जाएगा फैगोसाइटोसिस।
नेक्स्ट है साइकन, स्पॉन्जिला और यूस्पॉन्जिला किस संघ के उदाहरण हैं? तो ये है पोरीफेरा। नेक्स्ट है एस्टेरियस, एकाइनस, एंटीडोन सभी किस संघ के उदाहरण हैं? तो ये है इकाइनोडर्मेटा। नेक्स्ट है सबसे बड़ा अकशेरुकी कौन सा है? स्क्विड। सबसे बड़ा अकशेरुकी है स्क्विड।